Hello Everyone, True English Classes by Rameser को subscribe कीजिए, bell icon को press कीजिए ताकि मेरा notification सबसे पहले पहुँचे आप Hello Everyone, True English Classes by Rameser में आपका स्वागत है और students, आज की वीडियो अपनी थोड़ी different होने वाली है आज की वीडियो मैं आपके लिए English Class नहीं लेकर आया हूँ आज की वीडियो उन दोस्तों के लिए है जो educational channel बनाना चाहते हैं और बनाना चाहते हैं लेकिन बना नहीं रहे हैं वो सोच रहे हैं हमें इस चीज़ की जरूरत होगी इस चीज़ की जरूरत होगी ये चीज़ नहीं है तो grow नहीं करेगा channel तो ऐसे दोस्त जो भी confusion में है channel बनाना चाहते हैं लेकिन बना नहीं रहे हैं उनकी साहता के लिए मैंने ये वीडियो बनाई है ताकि उनकी कुछ साहता हो सके और किन किन चीज़ों की उनको जरूरत है ये वीडियो बनाने के लिए मैं इस वीडियो में आपको बताना चाहता हूँ तो स्ट्रेंट्स ज़्यादा सोचने की जूरत नहीं है पहली बात तो जितने भी sources आपके पास है you have to start पहले तो आप बना दो चैनल अपना शुरू करो और educational चैनल के लिए आपको कोई ज़्यादा बड़े प्लान की और ज़्यादा बड़े साधनों की जरूरत है नहीं एक बार अपना चैनल शुरू करो और कौन-कौन है sources आपको starting में चाहिए कौन-कौन सी चीज़ें आपके पास device होने चाहिए वो हम आपको बताने जा रहा हूँ तो सबसे पहले तो आप teach करना चाहते हैं educational channel बनाना चाहते हैं तो या तो आप green board रखें या फिर white board green board क्योंकि कई teacher हैं जो अपने दोस्त जिनकी writing चोक के साथ better है तो green board का use करें और कुछ दोस्त ऐसे हैं जिनकी जो writing है वो marker के साथ बढ़िया है तो आप white board का use कर सकते हैं मैं देखो white board का use करता हूं और यदि आप white board का use करें तो please use three markers आप black, red और blue तीन markers का आप यूज कर सकते हैं और अगली जो metaphor चीज में आपको बताने जा रहा हूं सबसे metaphor में इसको मानता हूं lighting आप educational challenge बना रहे हैं तो lighting बड़ी best होने चाहिए आपका पड़ाने का तरीका आपका talent चाहिए कितना भी better है लेकिन वो बच्चों के उपर इतना influence नहीं पड़ेगा यद है लेकिन फिर shadow create होती है बोर्ड के उपर तो उसके लिए भी मैं आपको बताना चाहता हूं आपने क्या करना है left side में एक near about 40 watt आपने light लगानी है इसका फाइदा क्या होगा जो आप right side में लगाएंगे left side में आपने लगानी है कि 40 watt की इसका फाइदा यह होगा left side जो right side की उसको यह किल कर देते हैं यह एक ज़्यादा इसका benefit है तो लाइटिंग बड़ी अच्छी होने चाहिए जो थर्ड चीज जिसको मैं बैटर बांता हूं किसी भी educational वीडियो में that is a sound आप कितने भी अच्छे तरीके से पढ़ा रहे हैं यदि students के पास sound अच्छे तरीके से नहीं जा रही है तो वो influence नहीं बन पाता तो sound जरूरी है इसके लिए आप माइक खरीद सकते हैं और माइक जड़ा कोशली है नहीं बोया का माइक है नियर अब आउट नाइन अंडर न यूज कर रहा हूं आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूँ और जो next कई बच्चे starting में सोचते हैं हमारे पास एक अच्छा camera होना चाहिए तो आपको इतने रुपे खर्च करने की जरूरत नहीं है क्योंकि mostly बच्चों के पास mostly teachers के पास smartphone है तो एक ऐसा smartphone जिसका back या front camera अच नहीं पढ़ाते हैं मैं अपना face दिखाएं इसका benefit यह है कि मान लिया कभी बाइचांस आपका चैनल में को गड़बड हो जाती है तो जो students है उनक आपकी face value का पता होता है तो दूबारा किसी तरीके से आपका channel आ सकता है यदि आप बिना face camera दिखाए पढ़ा रहे हैं तो आ क्योंकि starting में मेरे पास भी stand नहीं था और काफी समिश है मुझे create होई किसी भी तरीके से हम phone को stand करने की कोशिस करते थी वो गिर जाता था लेकिन उसके बाद मैंने एक stand खरीदा जिससे काफी फाइदा हुआ है आज भी मैं जो वीडियो बना रहा हूँ ऐसे ही मैंने अपना फोन एक side रखा है क्योंकि ताकि मैं आपको मेरा जो stand है वह मैं आपको दिखा सको यह stand मैंने ख्रीद है और सिरफ 500 रुपे गाया दोस्तों यह ज्यादा educational channel के लिए आपको ज्यादा खर्च करने की जरूरत है नहीं और यह मैं आपको अपना माइक भी दिखाता हूं बोया क सिर्फ 900 रुपे में नियर बाउट 900 इसकी किम्मत है यह चीजें आपके लिए जरूरी है इसके यही चीजें एक चीज जिम आपको बताना चाहता था उत मेरे दिमाग में दिस टार्टिंग में गलती कि उसमें स्टार्टिंग में मैंने जो अपने वीडियो बनाई वाइव 5 मिंट 6 मिंट 7 मिंट यह बनाई है तो इसमें गड़बड क्या होई कि जो अपना वाचिंग टाइम वाचिंग टाइम है वह इंक्रीज नहों पाता तो दोस्तों मैं आप आप शुरू में यह गलतियां ना करो स्टार्टिंग से ही आप ग्रो करो इसके रिम आपको बता रह महिने में लेकिन दूसरे महिने में सबस्क्राइब किसी को मत को क्योंकि स्टार्टिंग में आप कह सकते हो बाद में जितने भी व्यू आपके टैलेंट के दम पे आएंगे बार-बार हम किसी को कहके अपने चैनल को ज़्यादे इंक्रीज नहीं करवा सकते और दोस्तों ला से आपने सुना भी है आज करें सो अब है अभी शुरू करो भाई हो ठीक है और आपका चैनल फिर hope for the best इन चीजों का आप ध्यान रखो जरूर ग्रो करेगा थैंक्यू गुडबाई